Welcome dear students. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे मानव भूगोल के मूलभूत तत्व और वो किसके अनुसार? एक भूगोलवेत्ता थे Jean Brunche, उनके अनुसार। अलग अलग भूगोलवेत्ताओं ने मानव भूगोल के मूलभूत तत्व अलग अलग प्रकार से वर्गीकृत किए हैं। तो इनमें से आज जो हम वर्गीकरण देखेंगे वो है Jean Brunche के अनुसार मानव भूगोल के तत्वों का वर्गीकरण। अब इनके अनुसार जो तत्व देखें उससे पहले हम देखते हैं कि मानव भूगोल के तत्व होते क्या हैं। मानव भूगोल के विषय में हम जानते हैं कि मनुष्य ने विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में विकास किया और उसके परिणाम स्वरूप वातावरण के साथ अपने संबंधों में <clears throat> निरंतर परिवर्तन किया है। प्राचीन काल में मनुष्य उस प्रकृति के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नियंत्रित था, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि वह प्रकृति से स्वतंत्र हो गया और प्रकृति को ही प्रभावित करने लगा। प्रारंभ में मनुष्य के क्रियाकलाप, भोजन संग्रह, शिकार, पशुपालन, कृषि, इन सब तक ही सीमित थे, लेकिन धीरे धीरे उनकी उच्च आवश्यकताएँ, मनुष्य की उच्च आवश्यकताएँ जन्म लेने लगी, जैसे शिक्षा, मनोरंजन, सरकार, धर्म, संस्कृति आदि का उद्भव हुआ। इस प्रकार मानव ने इस प्रकृति में विद्यमान जो प्राकृतिक तत्व थे उनके उपयोग द्वारा, प्राकृतिक तत्वों का उपयोग करके अन्य सांस्कृतिक तत्वों को जन्म दिया। तो ये जो प्राकृतिक तत्व है और इन प्राकृतिक तत्वों के द्वारा मनुष्य ने जो सांस्कृतिक तत्व बनाए, इन सभी को मिलाकर मानव भूगोल के मूलभूत तत्व या फिर मानव भूगोल के तथ्य कहते हैं। इन्हें विभिन्न विद्वानों ने अलग अलग रूपों में वर्गीकृत करके प्रस्तुत किया है। अब हम समझ चुके हैं कि मानव भूगोल के तत्वों से तात्पर्य <clears throat> उसकी विषय सामग्री को, मानव भूगोल की विषय सामग्री है उसको सूक्ष्म रूप से प्रदर्शित करने से ही है। बस मानव भूगोल की जो विषय सामग्री है उसको वर्गीकृत कर दें सूक्ष्म रूप से, वही मानव भूगोल के मूलभूत तत्व हो जाते हैं। हम जानते हैं कि विभिन्न भूगोलवेत्ताओं ने मानव भूगोल के तथ्यों का विभाजन अलग अलग प्रकार से किया, अपने अपने हिसाब से अलग अलग तरीके से इनका वर्गीकरण किया है। लेकिन एक सामान्य उनमें विशेषता दिखाई देती है, वो क्या है कि लगभग सभी भूगोलवेत्ताओं ने मानव भूगोल के तथ्यों का दो भागों में वर्गीकरण किया है, दो भाग बताए हैं, एक तो भौतिक और एक सांस्कृतिक। भौतिक या प्राकृतिक तथ्य, फ़िज़िकल और नेचुरल फैक्ट्स और सांस्कृतिक या मानवीय तथ्य। भौतिक जो प्रकृति में पहले से उपलब्ध थे और सांस्कृतिक जो मनुष्य ने खुद बनाए हैं। भौतिक तथ्यों के के अंदर हम क्या क्या ले सकते हैं कि किसी स्थान की भौगोलिक स्थिति है, वहाँ की स्थलाकृति है, जलवायु, वनस्पति, जलाशय, जीव जंतु, खनिज पदार्थ आदि आदि सब चीज़ें हम भौतिक तथ्यों के अंतर्गत ले सकते हैं। इसके विपरीत मानव ये तथ्य या सांस्कृतिक तथ्यों के अंतर्गत हम किसे ले सकते हैं? जैसे जनसंख्या, मानवीय बस्तियाँ, विभिन्न परिवहन मार्ग, कला, साहित्य, शिक्षा, सरकार, मनुष्य से जुड़ी हुई जो जो भी चीज़ें हैं मनुष्य ने जो खुद बनाई हैं, उन सबको हम सांस्कृतिक तथ्यों के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। अनेक भूगोलवेत्ताओं ने इन्हीं तथ्यों का विभाजन अलग अलग प्रकार से किया है। तो जो भूगोलवेत्ता किन किन का नाम आता है इसमें मुख्यतः Vidal de la Blache, Huntington, Bruns, Finch एवं ट्रिवार्था, विंसेंट, इन सबने मानव भूगोल के मूलभूत तत्वों का अपने अपने अनुसार वर्गीकरण किया है। इसके अंतर्गत आज हम देखेंगे कि जो Jean Brunche थे उन्होंने इनका वर्गीकरण कैसे किया है, क्योंकि जो जीन्स ब्रून्स का वर्गीकरण और एक और भूगोलवेत्ता एल्सवर्थ हंटिंगटन, इनका विभाजन वो सर्वाधिक सार्थक माना जाता है। अब जीन्स ब्रून्स ने मानव भूगोल के तथ्यों का विभाजन करने के लिए दो आधारों पर बल दिया था। किस किस पे? एक तो सभ्यता के विकास के आधार पर और एक था सांस्कृतिक तथ्यों के आधार पर। सभ्यता के तथ्यों के आधार पर जो मानव भूगोल के तत्व थे, इसका उन्होंने आगे और उप विभागों में वर्गीकरण किया है। जैसे पहला इन्होंने लिया प्रमुख आवश्यकताएं। प्रमुख आवश्यकताओं में क्या क्या आती हैं? सबसे मुख्य आवश्यकता मनुष्य की होती है भोजन, वस्त्र और मकान। तो प्रमुख आवश्यकताओं के अंतर्गत जीन्स ब्रून्स ने लिया भोजन, वस्त्र और मकान। फिर भूमि का शोषण। भूमि का शोषण किन किन क्रियाकलापों से? पशुपालन, कृषि, खनन, औद्योगिकरण, इन सब के द्वारा। फिर आगे सामाजिक भूगोल। सामाजिक भूगोल के अंतर्गत मनुष्यों की अंतर्निर्भरता, एक दूसरे के ऊपर निर्भरता, सहकारिता, श्रम विभाजन, नागरिक व्यवस्था, इन सबको सामाजिक भूगोल जो मानव भूगोल का मूलभूत तत्व है उसके अंतर्गत शामिल किया है। फिर राजनीतिक और ऐतिहासिक भूगोल। राजनीतिक और ऐतिहासिक मतलब जो राजनीतिक या प्रशासनिक या फिर ऐतिहासिक घटनाएँ होती हैं उनके तथ्य, उनको इसके अंतर्गत लिया गया है। फिर अगला जो इनका विभाजन था वो किसके आधार पर है? सांस्कृतिक तथ्यों के आधार पर।
सांस्कृतिक तथ्यों के आधार पर इन्होंने तीन प्रमुख जो छोटे हैं उप विभाग हैं उनमें विभक्त किया है। पहला है मिट्टी का अनुत्पादक उपयोग, कि मिट्टी का ऐसा उपयोग जो कि किसी काम का नहीं होता, जिसका कुछ फ़ायदा नहीं होता। वनस्पति और जंतु जगत पर मानव की विजय, और तीसरा मनुष्य के विध्वंसात्मक कार्य। तो इन दो आधारों पर Jean Brunche ने मानव के मूलभूत तत्व हैं उनका वर्गीकरण किया है। अब हम देखें तो इनका जो एक और मोटा विभाजन है उसके अंतर्गत इन्होंने जो मानव के, मानव भूगोल के मूलभूत तत्व हैं उनको मुख्यतः तीन बड़े भागों में और उन तीनों को दो दो और उप विभागों में बांटकर कुल छह उप विभागों में विभाजित किया है। उनमें से पहला है मिट्टी का अनुत्पादक उपयोग, दूसरा है वनस्पति जगत और जंतु जगत पर मानव की विजय, और तीसरा है भूमि का विनाशकारी उपयोग। अब पहला इन्होंने बताया कि मिट्टी का अनुत्पादक उपयोग। मिट्टी का अनुत्पादक उपयोग इसका मतलब कि इसके अंतर्गत इन्होंने जो दो छोटे उप विभाग किए थे वो क्या हैं, एक तो मकान और एक सड़क मार्ग, कि इन दो कार्यकलापों के द्वारा मनुष्य ने मिट्टी का अनुत्पादक उपयोग किया है। मकान के अंतर्गत क्या आते हैं कि पृथ्वी के धरातल पर रहने वाले जो मनुष्य हैं वो वहाँ की जलवायु, उनकी आर्थिक स्थिति, वहाँ पर उपलब्ध निर्माण सामग्री, इन सब के आधार पर जो अलग अलग तरह के आवासीय स्थल का निर्माण करते हैं, अपने मकान बनाते हैं, वो सब मिट्टी के अनुत्पादक उपयोग के अंतर्गत एक तथ्य हैं। दूसरा है सड़क मार्ग। तो सड़क मार्ग के अंतर्गत कच्ची पक्की जैसी भी सड़कें हैं, आने जाने के जो रास्ते हैं उसको सम्मिलित किया है। अगला वनस्पति जगत और जंतु जगत पर मानव की विजय, ये किस तरह से किया है कि इसका जो छोटा आगे और विभाजन उप विभाजन किया है उसके अंतर्गत दो तथ्य लिए हैं कि एक तो कृषि, वनस्पति जगत पर विजय किस तरह से कृषि करके, और जंतु जगत पर विजय पशुपालन करके प्राप्त की है। कृषि के अंतर्गत क्या आता है, कृषि के अंतर्गत प्रारंभिक आदिम कृषि से लेकर वर्तमान में जो भी आधुनिक कृषि की जाती है मशीनों के द्वारा, उन सबको शामिल करके हर तरह की कृषि का अध्ययन किया जाता है। जैसे कि पठारी क्षेत्रों में पहाड़ी भाग, पठारी पहाड़ी भाग होते हैं, वहाँ पर कृषि का प्रकार सीढ़ीदार हो जाता है। घास युक्त मैदान होते हैं, वहाँ पे बड़े बड़े फार्मों में बड़े बड़े कृषि यंत्रों के द्वारा कृषि की जाती है। मैदानी भागों में गहन कृषि की जाती है। तो इस तरह की सारी कृषि के द्वारा मनुष्य ने वनस्पति जगत पर विजय प्राप्त की है। पशुपालन के द्वारा भी मनुष्य ने जंतु जगत पर विजय प्राप्त की। जैसे पशुपालन विभिन्न क्षेत्रों में मनुष्य अपनी आवश्यकता के अनुसार पशुओं को पाल लेते हैं। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरह के पशु पाल लेते हैं। जैसे कि रेगिस्तानी भागों में ऊँट पाल लेते हैं, ध्रुवीय क्षेत्रों में रेनडियर पाला जाता है, कृषि क्षेत्रों में भैंस, गाय, बकरी ये सब पाले जाते हैं। फिर जहाँ पर कृषि नहीं की जाती, सिर्फ़ घास युक्त क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में भेड़, बकरी वगैरह जो ऐसे ऐसे जो सिर्फ़ चराई पर निर्भर हैं, वो वैसे वाले पशु पाले जाते हैं। अब तीसरा है भूमि का विनाशकारी उपयोग। भूमि का विनाशकारी उपयोग इस वर्ग के अंतर्गत भी दो आवश्यक तथ्य बता दिए उन्होंने। किस तरह से भूमि का विनाशकारी उपयोग किया, एक तो खनिजों का शोषण और दूसरा पौधों और पशुओं का विनाश। खनिजों का शोषण इस कार्य में खनिज जो खनन कार्य है, इसमें मनुष्य द्वारा खनिजों को प्राप्त करने के लिए क्या किया जाता है कि गहरी खदानें खोद दी जाती हैं और उन गहरी खदानों के द्वारा खनिजों का शोषण किया जाता है। विभिन्न संस्था, औद्योगिक संस्थान है, उनमें कच्चे माल के रूप में खनिजों की आवश्यकता बढ़ती जाती है। उसकी पूर्ति के लिए जहाँ भी खनिज प्राप्त हुए वहाँ भूमि को खोदकर गहरी गहरी खदानें बना दी, तो इस कारण वहाँ बहुत सी भूमि अनुपयोगी होगी। तो खनिजों के शोषण के द्वारा भी भूमि का विनाशकारी उपयोग हुआ। तो अतः हम इस प्रकार हमने क्या देखा कि Jean Brunche ने मानव भूगोल के तथ्यों में मानव के सांस्कृतिक तथ्यों को भी शामिल किया। प्राकृतिक को तो शामिल किया ही किया है, इसके साथ सांस्कृतिक तथ्यों को भी शामिल किया है। और दूसरी बात यह है, इससे भी बड़ी बात कि इन्होंने जो सांस्कृतिक तथ्य थे उनको अधिक प्राथमिकता प्रदान की। Thank you.